MLD pathshala पर हम पढ़ रहे हैं गणित कक्षा 8 प्रश्नावली 1.1 को। प्रश्न संख्या 2 को हल करेंगे आज हम। दो प्रश्न संख्या 2 के अनुसार निम्नलिखित में से प्रत्येक के योज्य प्रतिलोम लिखिए। ठीक है, हमें क्या निकल लिखना है, योज्य प्रतिलोम। अब सबसे पहले जान लेते हैं कि योज्य प्रतिलोम क्या होता है। जो योज्य प्रतिलोम, प्रतिलोम का मतलब होता है विपरीत। ठीक है, योज्य प्रतिलोम। अब जो किसी संख्या का हम प्रतिलोम ज्ञात करेंगे, योज्य प्रतिलोम, तो उन दोनों संख्याओं को अगर हम हल करते हैं तो उनका जो योग करते हैं, जब उन दोनों संख्याओं का योग करते हैं तो उत्तर क्या आता है, शून्य आता है। ठीक है, जैसे ए बटा बी, ठीक है, और इसका योज्य प्रतिलोम क्या हो जाएगा, माइनस ए बटा बी हो जाएगा। ठीक है, इसका योज्य प्रतिलोम हो जाएगा माइनस ए बटा बी। तो इन दोनों को जब हम योग करेंगे, यदि धनात्मक संख्या है तो उसका योज्य प्रतिलोम ऋणात्मक होगा, यदि ऋणात्मक संख्या है तो उसका योज्य प्रतिलोम धनात्मक होगा। तो इन दोनों का जब हम योग करेंगे, ए बटा बी प्लस और ब्रैकेट में माइनस के ए बटा बी, तो ये क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे ए बटा बी और माइनस ए बटा बी। इन दोनों का हम लघुत्तम लेंगे तो क्या हो जाएगा, लघुत्तम आ जाएगा इनका बी। तो ए यहाँ बी का भाग बी में एक बार और एक को ए से गुणा करेंगे तो ए, और माइनस फिर बी का भाग बी में एक बार और एक को ए से गुणा करेंगे तो ए। तो ए माइनस ए कितना हो जाएगा, जीरो बटे बी, मतलब आंसर कितना आ रहा है, जीरो। तो ये होता है योज्य प्रतिलोम। अब इन इस सूत्र के अनुसार या इस इनके अनुसार हम इन जो दिए गए 5 सवाल है इनको हल करेंगे, इनके योज्य प्रतिलोम लिखेंगे। अपने पास में पहला प्रश्न है ये, तो यहाँ से दो बटे जो आठ है इसका योज्य प्रतिलोम, योज्य प्रतिलोम दो बटे आठ का योज्य प्रतिलोम हो जाएगा माइनस के दो बटे आठ। अब कैसे ये माइनस दो बटे आठ ही होगा, जब इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस दो बटे आठ, तो इनका योग क्या हो जाना चाहिए, जीरो। अब इन दोनों संख्याओं का योग करेंगे तो यहाँ से ये लघुत्तम हो जाएगा इनका 8। ठीक है, तो यहाँ 8 का भाग 8 में एक बार, यहाँ इन दोनों का लघुत्तम 8, 8 का भाग 8 में एक बार और एक को 2 से गुणा करेंगे तो 2। ठीक है, यहाँ प्लस और माइनस ये हो जाएगा माइनस, फिर 8 का भाग 8 में एक बार और एक को 2 से गुणा करेंगे तो 2, तो 2 माइनस दो जीरो बटे आठ बराबर जीरो थी। ये हमने जो है बता सिद्ध भी कर लिया या हल करके देख लिया है। तो जो धनात्मक के दो बटे आठ है इनका योज्य प्रतिलोम हो जाएगा माइनस के दो बटे आठ। उसी अनुसार अगला प्रश्न है माइनस पाँच बटे नौ के हमें योज्य प्रतिलोम ज्ञात करने हैं। तो माइनस पाँच बटे नौ का जो योज्य प्रतिलोम है, योज्य प्रतिलोम, ठीक है, मतलब उल्टा हम इसका विपरीत संख्या लेते हैं। विपरीत संख्या का मतलब धनात्मक को ऋणात्मक और ऋणात्मक को धनात्मक, ठीक है। तो यहाँ माइनस है तो यहाँ हो जाएंगे पाँच बटे नौ, ठीक है। इन दोनों को भी अगर हम योग करेंगे तो हमें जीरो प्राप्त होगा। उसी अनुसार तीसरा प्रश्न है, तीसरा प्रश्न में माइनस के छः बटे माइनस के पाँच। अब इस प्रश्न को हमें थोड़ा ध्यान से समझना है कि यहाँ भी माइनस है और यहाँ भी माइनस है, तो ये माइनस और माइनस चिन्ह जो आपस में एक दूसरे से गुणा होंगे तो ये धनात्मक हो जाएंगे। तो हमें छः बटा पाँच जो धनात्मक संख्या का योज्य प्रतिलोम निकालना है, ठीक है, योज्य प्रतिलोम। तो छः बटा पाँच धनात्मक का योज्य प्रतिलोम होगा माइनस के छः बटे पाँच, ठीक है। इनको अगर हम हल करके देखते हैं तो हमारे आंसर क्या है, जीरो आएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है दो बटे माइनस दो बटे माइनस नौ, ठीक है। तो दो बटे जो माइनस नौ का हम योज्य प्रतिलोम निकालेंगे। चौथा सवाल है दो बटे माइनस के नौ, ठीक है। अब माइनस ऊपर हो या नीचे हो, ठीक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि प्लस माइनस जो मल्टीप्लाई करते हैं इनको तो ये माइनस ही हो जाएगा। तो इसका जो योज्य प्रतिलोम है का योज्य प्रतिलोम वह क्या होगा, दो बटे नौ, ठीक है। जो माइनस दो बटे माइनस नौ है या फिर माइनस दो बटे नौ भी इसे हम लिख सकते हैं, माइनस दो बटे नौ का जो योज्य प्रतिलोम होगा वो क्या होगा, दो बटे नौ है, ठीक है। या फिर इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं कि माइनस का माइनस दो बटे नौ, ठीक है। माइनस का क्या हो जाएगा, माइनस माइनस दो बटे नौ। यहाँ से ये दोनों माइनस और माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, तो ये कितना हो जाएगा, दो बटे नौ। तो ये माइनस दो बटे नौ का योज्य प्रतिलोम है। और आखिरी सवाल है पांचवा सवाल, हमें उन्नीस बटे माइनस छः के जो योज्य प्रतिलोम है वो निकालना है का योज्य प्रतिलोम, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस उन्नीस बटे माइनस छः लिख सकते हैं इसको, ठीक है। माइनस और माइनस ये हो जाएंगे प्लस के, तो माइनस और माइनस प्लस होने के बाद में ये हो जाएंगे उन्नीस बटे छः। तो मतलब ये माइनस और उन्नीस बटे माइनस छः और ये दोनों क्या है, बराबर है, ये प्लस हो गए, तो ये उन्नीस बटे छः क्या हो जाएगा, उन्नीस बटे माइनस छः का योज्य प्रतिलोम। तो आज के इस वीडियो में हमने पांच सवाल जो है प्रश्न संख्या दो के योज्य प्रतिलोम से संबंधित सवालों को हल किया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।